Good morning students, welcome back to my channel study with Abhimaan. So आज मैं आप लोगों के लिए UP Board Exam 2023 के लिए यानी 2023 के लिए क्लास टेंथ के लिए हिंदी गद्य का चैप्टर नंबर फोर लेकर आया हूँ। सो चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है भारतीय संस्कृति और इस चैप्टर के लेखक हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को ये बता दूं कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जीवन परिचय मैंने आप लोगों को पहले ही पढ़ा दिया है। अगर अभी तक आप लोगों ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जीवन परिचय नहीं पढ़ा है तो इस वीडियो की लिंक मैंने आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां से जाकर के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का जीवन परिचय पढ़ सकते हैं। और मैं आप सभी स्टूडेंट्स को ये बता दूं कि जो आप लोगों का हिंदी गद्य का चैप्टर नंबर थ्री है, चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है क्या लिखूं। ये चैप्टर इस बार आप लोगों के सिलेबस में नहीं है, ये चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है। मैंने आप लोगों को पहले भी कई बार बताया कि इस बार भी आप लोगों के सिलेबस में थर्टी परसेंट की कमी कर दी गई है और मैंने आप लोगों को हिंदी का नया सिलेबस पहले ही बता दिया है। अगर सिलेबस वाली वीडियो को आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को एक बार फिर से रिपीट करके बता दूं कि जो हिंदी गद्य का आपका चैप्टर नंबर थ्री है क्या लिखूं, इसके लेखक हैं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी। ये चैप्टर आपको इस बार नहीं पढ़ना, ये आपके सिलेबस में नहीं है, तो इसीलिए अब मैं आप लोगों का यहाँ पे चैप्टर नंबर फोर स्टार्ट कर रहा हूँ। और मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि हिंदी गद्य का पहला चैप्टर मैंने आप लोगों का पहले ही कंप्लीट करवा दिया है। पहला चैप्टर आप लोगों का था मित्रता, ये चैप्टर मैंने कंप्लीट करवा दिया। फिर उसके बाद हिंदी गद्य का दूसरा चैप्टर जो कि आपका है ममता वाला, वो भी चैप्टर मैंने आप लोगों का कंप्लीटली फिनिश करवा दिया है। और आप लोगों का हिंदी गद्य का एक बहुत ही बड़ा टॉपिक था हिंदी गद्य के विकास का संक्षिप्त परिचय, ये टॉपिक भी मैंने आप लोगों का कंप्लीटली फिनिश करवा दिया है। कई वीडियोस मैंने इस टॉपिक पर बनाई हैं, एक एक क्वेश्चन मैंने करवा दिया है। तो मैंने चैनल पर हिंदी की अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, आप लोग चैनल पर जाइएगा, 2023 की हिंदी की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको हिंदी की सभी क्लासेस की वीडियोस लाइन से मिल जाएगी। और हिंदी की प्लेलिस्ट की लिंक भी मैंने आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, जैसे ही आप प्लेलिस्ट की लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आप लोगों को प्लेलिस्ट मिल जाएगी और सभी क्लासेस की वीडियोस भी आपको लाइन से मिल जाएंगी। तो चलिए फिर आज के इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। आज ही आपके इस चैप्टर का पार्ट वन है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस चैप्टर के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट गद्यांश और उनसे संबंधित प्रश्नोत्तर यहाँ पे करवाने वाला हूँ। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित गद्यांशों के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
तो पहला गद्यांश आप लोगों को आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, ये जो का वाला है ये आपका इस चैप्टर का पहला गद्यांश है। तो देखिए यहाँ पे लिखा क्या है, यहाँ पे लिखा है अगर असम की पहाड़ियों में वर्ष में 300 इंच वर्षा मिलेगी तो जैसलमेर की तप्त भूमि भी मिलेगी। अब देखिए यहाँ पे तप्त भूमि लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है गर्म जलती भूमि, जहाँ पे अत्यधिक गर्मी होती है, बहुत अधिक गर्मी होती है, इसी के लिए हम तप्त भूमि शब्द का प्रयोग करते हैं। अब जैसे जैसलमेर है वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो इसीलिए यहाँ पे तप्त भूमि शब्द का प्रयोग किया गया है। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है तो जैसलमेर की तप्त भूमि भी मिलेगी जहाँ साल में दो चार इंच भी वर्षा नहीं होती। कोई ऐसा अन्न नहीं जो यहाँ उत्पन्न न किया जाता हो, कोई ऐसा फल नहीं जो यहाँ पैदा नहीं किया जा सके, कोई ऐसा खनिज पदार्थ नहीं जो यहाँ के भूगर्भ में ना पाया जाता हो। भूगर्भ मतलब क्या हो जाएगा? जो भूमि के अंदर का भाग होता है, या फिर आप बोल सकते हैं पृथ्वी का भीतरी भाग या फिर भूमि का भीतरी भाग, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा है भूगर्भ में ना पाया जाता हो और ना कोई ऐसा वृक्ष अथवा जानवर है जो यहाँ फैले हुए जंगलों में ना मिले। यदि इस सिद्धांत को देखना हो कि, फिर इसके बाद से देखिए यहाँ से आपका रेखांकित अंश स्टार्ट हो रहा है, इसकी व्याख्या भी आपसे आगे क्वेश्चन में पूछी जाएगी, पूरी व्याख्या मैं आपको डिटेल में कराऊंगा। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, आब हवा। आब हवा का मतलब क्या होता है? वातावरण होता है। ध्यान रखिएगा क्या होता है? वातावरण। तो आब हवा का असर इंसान के रहन सहन, खान पान, वेशभूषा, शरीर और मस्तिष्क पर पड़ता है। मस्तिष्क मतलब क्या हो जाएगा? दिमाग। ध्यान रखिएगा। तो उसका जीता जागता सबूत भारत में बसने वाले भिन्न भिन्न प्रांतों के लोग देते हैं। ठीक है, तो ये आपका पूरा गद्यांश है और रेखांकित अंश आपका यहाँ पे था, इसकी व्याख्या अभी मैं आगे आपको कराऊंगा। तो चलिए देखते हैं इस गद्यांश से रिलेटेड पहला प्रश्न क्या है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछा गया, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो ये तो मैंने आपको पहले भी कई बार बताया हुआ है, जब मैंने आपको चैप्टर फर्स्ट पढ़ाया था हिंदी गद्य का, चैप्टर सेकंड जब पढ़ाया था तब भी मैंने आपको बताया था कि अगर आपसे कोई भी गद्यांश पूछा जाएगा तो पहला प्रश्न आप लोगों से गद्यांश का संदर्भ ही पूछा जाएगा। अब जैसे यहाँ पे पूछा गया तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, आप यहाँ पे लिखेंगे। देखिए पहले क्वेश्चन का आंसर है ये। सबसे पहले आप हेडिंग लिखेंगे संदर्भ, फिर इसके बाद आप लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा रचित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। तो आपको ऐसे ही संदर्भ लिखना है जैसे मैंने आपको बताया। बहुत सारे स्टूडेंट संदर्भ लिखने में गलती करते हैं जिसके कारण उनका नंबर कट हो जाता है। तो आपको गलती नहीं करनी है, सेम टू सेम ऐसे ही लिखना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको पूरे पूरे नंबर मिलेंगे। तो आपको लिखना है, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा रचित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन क्या है। दूसरा क्वेश्चन है, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश आपका यहाँ से है आब हवा का असर, यहाँ से लेकर के भिन्न भिन्न प्रांतों के लोग देते हैं, यहाँ तक की व्याख्या चलिए मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, ये आपके दूसरे क्वेश्चन का आंसर है, दूसरे प्रश्न का उत्तर है। सबसे पहले आप हेडिंग लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। फिर इसके बाद आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि वैज्ञानिक सिद्धांत है कि वातावरण का प्रभाव मनुष्य के रहन-सहन, खान-पान, वेशभूषा, शरीर और मस्तिष्क पर पड़ता है। तो यहाँ पे लेखक कहना क्या चाहते हैं, तो लेखक यहाँ पे कहना चाहते हैं कि वैज्ञानिक सिद्धांत के कारण ही वातावरण का प्रभाव मनुष्य के रहन-सहन, खान-पान, वेशभूषा, शरीर और मस्तिष्क पर पड़ता है। मस्तिष्क मतलब क्या हो जाएगा, दिमाग हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है यह सिद्धांत, यह सिद्धांत से मतलब हमारा किससे हो जाएगा, वैज्ञानिक सिद्धांत से हो जाएगा। तो वैज्ञानिक सिद्धांत या फिर आप बोल सकते हैं यह सिद्धांत हमारे देश भारत पर पूर्ण रूप से लागू होता है। ये कौन कह रहा है, ये यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी कह रहे हैं, लेखक यहाँ पे कह रहे हैं कि यह सिद्धांत यानी वैज्ञानिक सिद्धांत हमारे देश भारत पर पूर्ण रूप से लागू होता है। फिर इसके बाद आगे लिखा है भारत की प्राकृतिक विविधता का यहाँ के लोगों के रहन-सहन, वेशभूषा, खान-पान, शरीर और मस्तिष्क पर भी खूब पड़ा है। अब देखिए यहाँ पे प्राकृतिक विविधता लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो ये मैं आपको यहाँ पे उदाहरण के तौर पे समझाने जा रहा हूँ ताकि आपको यहाँ पे समझ में आ जाए, तो बहुत ही ध्यान से समझिएगा। तो देखिए हम अपने देश भारत की यहाँ पे बात करते हैं, तो देखिए भारत में कुछ जगह ऐसी है जहाँ पे हमेशा क्या पड़ती है, ठंडी ही होती रहती है, बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, और कुछ जगह ऐसी है जहाँ पे हमेशा गर्मी ही हुआ करती है। तो यही होती है प्राकृतिक विविधता। देखिए एक स्थान ऐसा भारत में जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही है और एक स्थान ऐसा भारत में जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो यही होती है प्राकृतिक विविधता, जिसके कारण यहाँ पे क्या होता है कि लोगों के रहन सहन, वेशभूषा, खान पान, शरीर और मस्तिष्क पर भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। किसका प्रभाव पड़ता है? प्राकृतिक विविधता का। देखिए जैसे यहाँ पे लेखक ने देखिए गद्यांश में पहले ही यहाँ पे लिखा हुआ है कि असम की पहाड़ियों में वर्ष में 300 इंच वर्षा मिलेगी। देखिए असम का एग्जाम्पल यहाँ पे लेखक ने दिया है जहाँ पे 300 इंच वर्षा मिलेगी, और फिर इसी के विपरीत लेखक ने यहाँ पे जैसलमेर की तप्त भूमि के बारे में बताया है जहां साल में 2-4 इंच भी वर्षा नहीं होती है। तो यही है प्राकृतिक विविधता, ध्यान रखिएगा। I hope यहाँ पे आप समझ पाए होंगे प्राकृतिक विविधता का मतलब। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ था कि भारत की प्राकृतिक विविधता का यहाँ के लोगों के रहन-सहन, वेशभूषा, खान-पान, शरीर और मस्तिष्क पर भी खूब प्रभाव पड़ा है। भारत के विभिन्न राज्यों के लोगों में यह विविधता स्पष्ट रूप से देखने को मिलती है। अब जैसे भारत के विभिन्न राज्यों की बात की जाए तो यहाँ पे भारत में कई राज्य हैं, आप लोग जानते ही हैं। तो हर एक राज्य का खान-पान, वहाँ का रहन-सहन, वहाँ का मौसम सब कुछ अलग होता है। तो यहाँ पे विविधता आपको देखने को मिलेगी कि नहीं मिलेगी? मिलेगी ना। फिर इसके बाद देखिए आगे लिखा है, इसका प्रमुख कारण यहाँ की प्राकृतिक विविधता अथवा जलवायु ही है, ऐसा यहाँ पे लेखक बोल रहे हैं। तो ये आपके रेखांकित अंश की व्याख्या यहाँ पे हो गई। I hope आपको व्याख्या समझ में आ गई होगी। अब चलिए हम यहाँ पे देखते हैं इस गद्यांश का थर्ड क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि उपर्युक्त गद्यांश में असम और जैसलमेर की वर्षा के विषय में क्या बताया गया है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो आंसर में आप क्या लिखेंगे, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे गद्यांश में असम और जैसलमेर की वर्षा के विषय में बताया गया है कि असम की पहाड़ियों में वर्ष में 300 इंच वर्षा मिलेगी, किंतु जैसलमेर की तप्त भूमि में साल में 2-4 इंच भी वर्षा नहीं होती है, यानी इतनी भी वर्षा नहीं देखने को मिलेगी। यही तो गद्यांश में आपको बताया गया है। ये तो गद्यांश की पहली ही लाइन में आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये तीसरे क्वेश्चन का भी आंसर मैंने आपको बता दिया, और जो इस चैप्टर का पहला गद्यांश था ये मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया। अगर कोई बात आपको नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे अगला गद्यांश क्या दिया है, दूसरा गद्यांश खा वाला। तो ये इस चैप्टर का दूसरा गद्यांश है। यहाँ पे लिखा है, भिन्न भिन्न धर्मों के मानने वाले भी जो सारी दुनिया के सभी देशों में बसे हुए हैं, यहाँ भी थोड़ी बहुत संख्या में पाए जाते हैं। और जिस तरह यहाँ की बोलियों की गिनती आसान नहीं, देखिए यहाँ से मतलब किससे, हमारे देश भारत से, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ की बोलियों की गिनती आसान नहीं, उसी तरह यहाँ भिन्न भिन्न धर्मों के संप्रदायों की भी गिनती आसान नहीं।
अब देखिए यहाँ से रेखांकित अंश स्टार्ट हो रहा है। इन विभिन्नताओं को देखकर यदि अपरिचित आदमी घबरा कर कह उठे कि यह एक देश नहीं अनेक देशों का एक समूह है, यह एक जाति नहीं अनेक जातियों का समूह है, तो इसमें आश्चर्य की बात नहीं। तो ये रेखांकित अंश है, इसकी व्याख्या भी आपसे आगे क्वेश्चन में पूछी जाएगी, जो कि मैं आपको कंप्लीट व्याख्या आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है इस गद्यांश का। तो पहला प्रश्न आपका सेम वही रहेगा, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो संदर्भ में आप क्या लिखेंगे, पहले क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा रचित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। देखिए संदर्भ मैं आपको बार-बार इसलिए रिपीट करके बता रहा हूं ताकि आप जब इस वीडियो को देख रहे हैं तभी आपको ये संदर्भ याद हो जाए। तो पहले क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बता दिया। अब दूसरे क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। ये आपसे यहाँ पे दूसरा प्रश्न पूछा गया, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया। तो रेखांकित अंश आपका यहाँ से है, इन विभिन्नताओं को देखकर यहाँ से लेकर के इसमें आश्चर्य की बात नहीं, यहाँ तक की व्याख्या मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या, दूसरे क्वेश्चन का आंसर। सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, हेडिंग लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। फिर इसके बाद आप क्या लिखेंगे, देखिए इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि भारत के विभिन्न प्रांतों की विभिन्नताओं को देखकर कोई अजनबी व्यक्ति ऐसा अनुभव कर सकता है कि भारत एक देश ना होकर कई देशों का समुच्चय है, यानी क्या है, कई देशों का एक समूह है। मैं आपको डिटेल में समझा दूं। देखिए भारत में इतने प्रांत हैं, प्रांत से मतलब क्या हो जाएगा, इतने राज्य हैं ना। देखिए सभी राज्यों का खान पान अलग है, सभी राज्यों की भाषा भी यहाँ पे अलग अलग है, अलग अलग मौसम देखने को मिलते हैं। किसी राज्य में बहुत ज़्यादा ठंडी होती है तो किसी राज्य में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, किसी राज्य में बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो किसी राज्य में बहुत कम बारिश होती है। तो यहाँ पे देखिए यही लेखक ने बताया कि इन पंक्तियों में यहाँ पे लेखक कहता है कि भारत के विभिन्न प्रांतों की विभिन्नताओं को देखकर कोई अजनबी व्यक्ति ऐसा अनुभव कर सकता है कि भारत एक देश ना होकर के कई देशों का समुच्चय है, कई देशों का समूह है। जैसे मान लीजिए कोई अजनबी यहाँ पे पहली बार आए भारत में, तो वो तो यही सोचेगा कि भारत यहाँ पे इकलौता देश नहीं, ये तो कई देशों का समूह है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा विभिन्नताएं पाई जाती हैं, रहन सहन अलग है, खान पान अलग है सभी राज्यों का। तो ये यहाँ पे लेखक बताना चाहते हैं। फिर इसके बाद देखिए आगे क्या लिखा है, इसी प्रकार भारत की अनेक जातियों को अनेक राष्ट्रीयताओं में गिना जा सकता है। अब जैसे यहाँ पे है, अपने देश में अनेक प्रकार की जातियाँ पाई जाती हैं, संप्रदाय पाए जाते हैं।
तो यही यहाँ पे लेखक ने बताया। इसी प्रकार भारत की अनेक जातियों को अनेक राष्ट्रीयताओं में गिना जा सकता है। फिर इसके बाद आगे यहाँ पे लिखा है कि ऊपर से देखने पर ऐसा ही आभास मिलता है। आभास मतलब आप बोल सकते हैं, अनुभव भी बोल सकते हैं आप यहाँ पे। तो ऊपर से देखने पर ऐसा ही आभास मिलता है, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे अभी बताया लेखक ने। जबकि गहराई में देखने पर पता चलता है कि सबने एक में मिश्रित होकर विराट भारतीय संस्कृति की उच्चता को और अधिक गौरवशाली बनाया है। तो यहाँ पे लेखक का कहने का मतलब क्या है, भले ही यहाँ पे भारत में भिन्न भिन्न प्रांत देखने को मिले, भाषाएं अलग हों, खान पान अलग हो, लेकिन यहाँ पे ये सब इन, इन्हीं सब प्रांतों ने मिलकर यहाँ पे भारत को विराट स्वरूप प्रदान किया है। विराट स्वरूप जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा है ना कि इन सब ने एक में मिश्रित होकर विराट भारतीय संस्कृति की उच्चता को, ठीक है, संस्कृति की उच्चता को और अधिक गौरवशाली बनाया है। भले ही यहाँ का खान पान अलग हो, भाषाएं अलग हो, लेकिन यहाँ की जो एकता है वो अटूट है, ऐसा यहाँ पे लेखक कहना चाहते हैं। यानी यहाँ पे काफ़ी एकता पाई जाती है, जो एकता यहाँ की है वो क्या है, अटूट है, इसे कोई तोड़ नहीं सकता, चाहे संप्रदाय अलग हो, चाहे यहाँ पे भाषाएं अलग हो, ऐसा यहाँ पे लेखक कहना चाहते हैं। तो I hope आपको ये व्याख्या समझ में आ गई होगी, काफ़ी डिटेल में मैंने आपको बताया। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न इस गद्यांश का, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। यहाँ पे लिखा है कि उपर्युक्त गद्यांश में भारत की बोलियों एवं संप्रदायों के संबंध में क्या बताया गया है। तो आंसर में आप क्या लिखेंगे, थर्ड क्वेश्चन का आंसर होगा, प्रस्तुत गद्यांश में भारत की बोलियों एवं संप्रदायों के संबंध में बताया गया है कि यहाँ की बोलियों की गिनती आसान नहीं। क्यों आसान नहीं? क्योंकि हमारे देश भारत में कई भाषाएं बोली जाती हैं, कहीं हिंदी बोली जाती, कहीं तमिल बोली जाती है, कहीं तेलुगु, कहीं कन्नड़, कहीं गुजराती, मतलब अलग-अलग भाषाएं हैं जिनकी गिनती भी नहीं की जा सकती। तो यही यहाँ पे लिखा है कि बोलियों की गिनती आसान नहीं। उसी तरह यहाँ के भिन्न-भिन्न संप्रदायों की भी गिनती सरल नहीं है। संप्रदायों से मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पे जैसे हिंदू, जैसे हमारे देश में भारत में हिंदू भी रहते हैं, मुस्लिम भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं, ईसाई भी रहते हैं, तो यहाँ पे संप्रदायों की भी गिनती करना यहाँ पे आसान नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है लेखक के द्वारा, तो यही इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा। तो ये दूसरा गद्यांश भी मैंने आपका कंप्लीट करवा दिया। अगर आपको कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब चलिए नेक्स्ट गद्यांश देखते हैं। तीसरा गद्यांश क्या दिया है इस चैप्टर का। तो जैसा कि तीसरा गद्यांश आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, और देखिए ये गद्यांश आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है 2010 के Board Exam में, और इसके अलावा भी कई बार पूछा गया। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे लिखा क्या है। तो यहाँ पे तो पहले ही रेखांकित अंश आपका स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे लिखा है यह केवल एक काव्य की भावना नहीं है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है कि यह केवल एक काव्य की भावना नहीं है, बल्कि एक ऐतिहासिक सत्य है जो हजारों वर्षों से अलग-अलग अस्तित्व रखते हुए अनेका अनेक जलप्रपातों और प्रवाहों का संगम स्थल बनकर एक प्रकांड और प्रगाढ़ समुद्र के रूप में भारत में व्याप्त है। देखिए प्रकांड का मतलब क्या होता है? प्रकांड का मतलब होता है बहुत बड़ा, और प्रगाढ़ का मतलब क्या होता है? प्रगाढ़ का मतलब होता है गहरा। और संगम स्थल लिखा है, संगम स्थल मतलब क्या हो जाएगा? मिलने का स्थान, ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे देखिए जलप्रपातों लिखा हुआ था कहीं पे, ये देखिए जलप्रपातों, जलप्रपातों का मतलब क्या हो जाएगा? झरनों से हो जाएगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो प्रगाढ़ समुद्र के रूप में भारत में व्याप्त है, जिसे भारतीय संस्कृति का नाम दे सकते हैं। यहाँ तक की व्याख्या भी आपसे आगे क्वेश्चन में पूछी आएगी। रेखांकित अंश यहाँ पे कंप्लीट होता है, देखिए यहाँ तक है। अब इसके बाद देखते हैं इन अलग-अलग नदियों के उद्गम भिन्न-भिन्न हो सकते हैं। उद्गम मतलब क्या होता है? निकलने का स्थान, तो भिन्न भिन्न हो सकते हैं और रहे हैं। इनकी धाराएं भी अलग अलग बही हैं और प्रदेश के अनुसार भिन्न भिन्न प्रकार के अन्न और फल फूल पैदा करती रही हैं, पर सब में एक ही शुद्ध सुंदर स्वस्थ और शीतल जल बहता रहा है, जो उद्गम और संगम में भी एक ही हो जाता है। ये यहाँ पे पूरा गद्यांश आपका है। अब चलिए इससे रिलेटेड क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ। तो देखिए यहाँ पे संदर्भ पूछा जा रहा है, तो संदर्भ में आप क्या लिखेंगे? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा रचित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। तो संदर्भ आपका सेम टू सेम वही रहेगा जो पहले मैंने आपको बताया है। बार बार इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको यहीं पे ये संदर्भ याद हो जाए जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश आपका यहाँ से है, यह केवल एक काव्य की भावना नहीं है, यहाँ से लेकर के भारतीय संस्कृति का नाम दे सकते हैं। यहाँ तक की व्याख्या चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या में आप क्या लिखेंगे, सबसे पहले दूसरे क्वेश्चन का आंसर है, रेखांकित अंश की व्याख्या यहाँ पे है, हेडिंग लिखेंगे आप, फिर इसके बाद आप लिखेंगे यहाँ पे प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक कहता है कि यहाँ सिर्फ काव्य की भावना नहीं है, यहाँ से मतलब कहाँ, भारत में, ध्यान रखिएगा। तो प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक कहता है कि यहाँ यानी भारत में सिर्फ काव्य की भावना नहीं है, अपितु चिरंतन सत्य है जो सहस्त्रों वर्षों से पृथक पृथक यानी अलग अलग अस्तित्व रखते हुए विविध जलप्रपातों यानी विभिन्न जलप्रपातों और प्रवाहों का संगम स्थल बनकर समुद्र के रूप में व्याप्त है। ध्यान रखिएगा, ठीक है। चिरंतन मतलब क्या हो जाएगा, मतलब पुराने समय से चला आता हुआ, ठीक है, ये आप बोल सकते हैं। चिरंतन मतलब क्या हो जाएगा, प्राचीन समय से चला आ रहा, ठीक है। तो चिरंतन सत्य मतलब क्या हो जाएगा, प्राचीन समय से चला आ रहा सत्य है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक कहता है कि यहाँ सिर्फ काव्य की भावना नहीं है, यानी भारत में सिर्फ काव्य की भावना नहीं है, अपितु चिरंतन सत्य है जो सहस्त्रों वर्षों से पृथक पृथक यानी अलग अलग अस्तित्व रखते हुए विविध यानी अनेक प्रकार के जलप्रपातों और प्रवाहों का संगम स्थल बनकर समुद्र के रूप में व्याप्त है, जो हमारे समक्ष मौजूद है, हमारे सामने मौजूद है। फिर इसके बाद आगे लिखा हुआ है यहाँ पे, इसे हम भारतीय संस्कृति का नाम दे सकते हैं। लेखक यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि इसे हम भारतीय संस्कृति का नाम दे सकते हैं। तो यहाँ पे तात्पर्य क्या है, लेखक के कहने का तात्पर्य यह है कि विभिन्न झरनों और नदियों के उद्गम स्थल, उद्गम मतलब क्या होता है, जो निकलने का स्थान होता है, नदियों के निकलने का स्थान, ठीक है। तो तात्पर्य यह है कि विभिन्न झरनों और नदियों के उद्गम स्थल अलग-अलग होने पर भी उनका जल दूर-दूर से आकर सागर की गोद में समा जाता है और उनका संगम सागर कहलाता है। संगम मतलब क्या होता है, संगम मतलब होता है जो मिलने का स्थान हो उसी को संगम स्थल बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। फिर इसके बाद लिखा है, उसी प्रकार भारत में अनेक विचारधाराओं के लोग रहते हैं और विभिन्न धर्मों तथा संप्रदायों के झरने हजारों वर्षों से भारत में आकर मिलते रहे हैं। इन सबके मिलने से एक विस्तृत और गहरे सागर का निर्माण हुआ। इसी सागर को भारतीय संस्कृति कहते हैं। तो यहाँ पे लेखक कहना क्या चाहते हैं, लेखक यहाँ लेखक का कहने का मतलब है कि जो भारत देश है वहाँ पे अनेक विचारधाराओं के लोग रहते हैं जिनके विचार अलग-अलग होते हैं। यहाँ पे देखिए, फिर इसके अलावा विभिन्न धर्म के लोग भी रहते हैं, विभिन्न संप्रदाय के लोग रहते हैं, लेकिन फिर भी क्या होता है, इनमें एकता पाई जाती है। यहाँ पे लेखक ने झरनों के और नदियों के उदाहरण से यहाँ पे स्पष्ट किया है इस गद्यांश में। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा है कि आगे आपका लिखा हुआ था, उसी प्रकार भारत में अनेक विचारधाराओं के लोग रहते और विभिन्न धर्मों तथा संप्रदायों के झरने हजारों वर्षों से भारत में आकर मिलते रहे हैं। इन सब के मिलने से एक विस्तृत और गहरे सागर का निर्माण हुआ। इसी सागर को भारतीय संस्कृति कहते हैं। तो लेखक कहना चाहते हैं जो विभिन्न विचारधाराओं के लोग रहते हैं, विभिन्न संप्रदायों के लोग रहते हैं, यहाँ पे विविधता बहुत है भारत में, लेकिन फिर भी ये यहाँ पे एकता के साथ रहते हैं। तो यहाँ पे सब भले ही विभिन्न जाति के लोग पाए जाते हों, विभिन्नताएं देखने को मिले, विचारधाराएं अलग हो, लेकिन यहाँ पे एकता देखने को मिलती है। तो यही लेखक यहाँ पे बताना चाहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, यहाँ पे भारतीय संस्कृति कहते हैं। इसी सागर को भारतीय संस्कृति कहते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाएगा आपकी व्याख्या यहाँ पे हो जाएगी रेखांकित अंश की व्याख्या। अब चलिए इसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। इस गद्यांश का तीसरा प्रश्न है कि उपर्युक्त गद्यांश के आधार पर भारतीय संस्कृति की एक विशेषता बताइए। तो आंसर में आप क्या लिखेंगे? देखिए आंसर में आप लिखेंगे, तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि विभिन्नता में भी एकता भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषता है। ये तो मैंने आपको ऊपर ही अभी बताया व्याख्या में ही। देखिए विभिन्नताएं यहाँ पे बहुत हैं, विभिन्न जाति के लोग, विभिन्न धर्म के लोग, विभिन्न विचारधाराओं के लोग रहते हैं, लेकिन फिर भी एकता पाई जाती है, यानी विभिन्नता में भी एकता भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषता है। तो यहाँ पे ये आपका तीसरा गद्यांश भी कंप्लीट हो गया। अगर आपको कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अब चलिए देखते हैं अगला गद्यांश। चौथा गद्यांश यहाँ पे क्या दिया है, घा वाला। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ से आपका गद्यांश स्टार्ट हो रहा है और देखिए यहाँ पे पूरा आपका गद्यांश ही रेखांकित अंश में दिया है 2016 के Board Exam में, और इसके अलावा भी कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये गद्यांश पूछा गया है। अब देखते हैं यहाँ पे लिखा क्या है। आज हम इसी निर्मल, शुद्ध, शीतल और स्वस्थ अमृत की तलाश में हैं और हमारी इच्छा, अभिलाषा और प्रयत्न यह है कि इन सभी अलग-अलग बहती हुई नदियों में अभी भी उसी तरह, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अलग-अलग बहती हुई नदियों में अभी भी उसी तरह बहता रहे और इनको वह अमृत्व देता रहे जो जमाने के हजारों थपेड़ों को बर्दाश्त करता हुआ भी आज हमारे अस्तित्व को कायम रखे हुए है और रखेगा। ये यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो देखिए ये तो पूरा गद्यांश ही आपका रेखांकित अंश दिया, इसकी पूरी व्याख्या भी मैं आगे आपको बताऊंगा। अब चलिए देखते हैं इस गद्यांश से रिलेटेड क्वेश्चन क्या है। पहला प्रश्न है कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो संदर्भ आपका सेम वही रहेगा, आप लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा रचित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। तो ये आपका पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पे लिखा है ना कि आज हम इसी निर्मल शुद्ध शीतल, यहाँ से लेकर के रखेगा, यहाँ तक दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे ये जो दूसरा प्रश्न आपका पूछा गया गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या, ये मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये आपके दूसरे क्वेश्चन का आंसर होगा। सबसे पहले आप यहाँ पे हेडिंग लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पे व्याख्या बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है कि भारत देश ने तरह तरह के अनेक संकट झेले हैं। तो लेखक यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि भारत देश ने तरह तरह के अनेक संकट झेले हैं, तथापि भारतीय संस्कृति की विभिन्नता में एकता का एक ऐसा तत्व है जो आज तक मिटाया नहीं जा सका है। मतलब इतनी मुसीबत पड़ने के बाद भी, इतने संकट आने के बाद भी यहाँ पे एकता का एक ऐसा तत्व है जिसे अभी तक मिटाया नहीं जा सका है, यही यहाँ पे लेखक बता रहे हैं। फिर इसके बाद लिखा है, ना जाने कितनी बार इस देश पर बाहरी लोगों द्वारा आक्रमण किए गए और अनगिनत बार यह देश आक्रमणकारियों की धर्मांधता का शिकार हुआ, किंतु यहाँ एक ही तत्व भारतीय संस्कृति का अमृत तत्व है। यह अमृत तत्व आज भी हमारे अस्तित्व को कायम रखे हुए है, हमारी पहचान को बनाए रखे हुए है और भविष्य में भी इसे कायम रखेगा। ये यहाँ पे लेखक ने बताया हुआ है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो I hope आपको रेखांकित अंश की व्याख्या समझ में आ गई होगी। अगर कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब चलिए इसके बाद देखते हैं यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन क्या दिया है। तो देखिए तीसरे क्वेश्चन में दो खंड दिए हैं, आ और बा। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, उपर्युक्त गद्यांश के अनुसार हमारी इच्छा और प्रयत्न क्या है, ये पूछा गया क्वेश्चन। तो तीसरे का आ वाला इसका आंसर देखते तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि प्रस्तुत गद्यांश में हमारी इच्छा और प्रयत्न है कि विभिन्न विचारधाराओं के रूप में इन नदियों में अमृत रूपी जल सदैव प्रवाहमान बना रहे, यानी बहता रहे, जिससे सभी लोगों में प्रेम और राष्ट्रीयता की भावना का संचार हो। इसका विस्तृत रूप ही सनातन धर्म है, जो भारतीय संस्कृति की उदात्त परंपरा है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अब इसके बाद देखते हैं यहाँ पे तीसरे का बा वाला खंड, और ये क्वेश्चन आपके 2016 के Board Exam में पूछा गया था इस गद्यांश के साथ में। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि हमारे अस्तित्व को कौन कायम रखे हुए है। तो ये तो मैंने आपको गद्यांश की व्याख्या में ही बताया। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे बा वाला उत्तर क्या हो जाएगा, बा खंड का। तो आप लिखेंगे यहाँ पे कि भारतीय संस्कृति अनेक थपेड़ों को बर्दाश्त करती हुई आज भी हमारे अस्तित्व को कायम रखे हुए है। तो कौन कायम रखे हुए? भारतीय संस्कृति, ध्यान रखिएगा। देखिए थपेड़ों का मतलब क्या होता है, आप बोल सकते हैं धक्कों या फिर चपत, ये भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो इसी के साथ ये चौथा गद्यांश भी आपका कंप्लीट हो गया। अगर आपको कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब इसके बाद देखते हैं पांचवा गद्यांश क्या है, जो कि आज का हमारा लास्ट गद्यांश होगा। और मैं आपको बता दूं जो बचे हुए गद्यांश होंगे वो मैं आपको कल की वीडियो में करवा दूंगा। कल ये आपका चैप्टर कंप्लीटली फिनिश हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे पांचवा गद्यांश अंगा वाला यहाँ पे क्या लिखा है कि यह एक नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत है जो अनंत काल से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संपूर्ण देश में बहता रहा है और कभी-कभी मूर्त होकर हमारे सामने आता रहा है। यह हमारा सौभाग्य रहा है कि, फिर इसके बाद देखिए यहाँ से रेखांकित अंश स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पे लिखा है हमने ऐसे ही मूर्त रूप को अपने बीच चलते फिरते हंसते रोते भी देखा है और जिसने अमरत्व की स्मृति दिलाकर हमारी सूखी हड्डियों में नई मज्जा डाल हमारे मृत प्राय शरीर में नए प्राण फूके और मुरझाए हुए दिलों को फिर से खिला दिया। तो देखिए ये रेखांकित अंश यहाँ तक आपका दिया, इसकी व्याख्या भी आपसे क्वेश्चन में पूछी जाएगी। अभी व्याख्या मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। फिर इसके बाद लिखा है, यह अमरत्व सत्य और अहिंसा का है जो केवल इसी देश के लिए नहीं, आज मानव मात्र के जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक हो गया है। तो ये आपका यहाँ पे पांचवा गद्यांश था और ये आपके Board Exam में दो बार 2013, 2015 और इसके अलावा भी कई बार पूछा गया और इस बार 2023 के भी Board Exam में पूछा जा सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस गद्यांश को अच्छे से जरूर तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या दिया इस गद्यांश से रिलेटेड। पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो आंसर में आप क्या लिखेंगे, संदर्भ आपका सेम वही रहेगा, हेडिंग लिखेंगे संदर्भ। फिर इसके बाद आप लिखेंगे प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा रचित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से उद्धृत है। तो ये आपका यहाँ पे संदर्भ हो जाएगा। अब चलिए इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ से रेखांकित अंश स्टार्ट है, हमने ऐसे ही मूर्त रूप को यहाँ से लेकर के मुरझाए हुए दिलों को फिर खिला दिया, यहाँ तक की व्याख्या मैं आपको बता देता हूँ। तो ये आपके दूसरे क्वेश्चन का आंसर होगा। सबसे पहले आप हेडिंग लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा क्या है, प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक कहता है कि हमारे देश में प्राचीन काल से ही, प्राचीन काल मतलब क्या, पुराने समय से ही नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत प्रवाहित होता आया है। ठीक है, फिर इसके बाद आगे लिखा है, उस प्रवाह को हमने अपने बीच साकार रूप में चलते फिरते हंसते रोते भी देखा है। यानी हम लोग ये सब देखते हुए आ रहे हैं, आ रहे हैं प्राचीन समय से। तो लेखक यहाँ पे कहते हैं कि हमारे देश में प्राचीन काल से ही नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत प्रवाहित होता आया है और उस प्रवाह को हम अपने बीच साकार रूप से चलते फिरते हंसते रोते भी हम लोगों ने उस प्रवाह को देखा है। फिर इसके बाद आगे लिखा है, उस प्रवाह ने हमें अमरत्व की याद दिलाकर हमारे मृत प्राय शरीर में नई ऊर्जा का संचार भी किया है। मृत प्राय मतलब क्या हो जाएगा, मृत प्राय मतलब मृत्यु के समान, ध्यान रखिएगा, मृत प्राय ये लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है कि उस प्रवाह ने हमें अमरत्व की याद दिलाकर हमारे मृत प्राय शरीर में नई ऊर्जा का संचार भी किया है। अब उदाहरण के तौर पे लेखक ने क्या बताया, उदाहरणार्थ महात्मा गांधी जैसे महान विभूति ने भारत को उसकी अमरता का फिर से स्मरण कराया। परिणाम स्वरूप।
निर्जीवता की सीमा तक शिथिल पड़े भारत में एक बार फिर से नौ प्राणों का संचार हो उठा। ऐसा लगने लगा कि हमारे शरीर की सूखी हड्डियों में नवीन मज्जा भर गई। निराशा से मुरझाए हुए हमारे मन में आशा का संचार हो गया। तो यही यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या हो जाएगी, यही यहाँ पे लेखक ने बताया हुआ है, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। देखिए नौ प्राण का मतलब क्या हो जाएगा, जैसे मान लीजिए जो मृत प्राय शरीर है उसमें नए प्राणों का संचार हो उठे, इसी यही यहाँ पे मतलब हो जाएगा नौ प्राण का, ध्यान रखिएगा, ये भी मैंने आपको बता दिया। अब देखिए सूखी हड्डियां, अगर शरीर में सूखी हड्डियां होंगी तो शरीर कैसा लगेगा, मृत प्राय जैसा लगेगा ना। तो यहाँ पे नवीन मज्जा भर गई, किसके कारण, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे जो यहाँ पे प्रवाह की बात हो रही है उसके कारण, ठीक है। तो यही यहाँ पे बताया गया, परिणाम स्वरूप निर्जीवता की सीमा तक शिथिल पड़े भारत में एक बार फिर से नव प्राणों का संचार हो उठा। यहाँ पे महात्मा गांधी जी का उदाहरण लिया है लेखक ने, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने। ऐसा लगने लगा कि हमारे शरीर की सूखी हड्डियों में नवीन मज्जा भर गई, निराशा से मुरझाए हुए हमारे मन में आशा का संचार हो गया। तो ये रेखांकित अंश की व्याख्या हो गई। अब चलिए देखते हैं इस गद्यांश का लास्ट क्वेश्चन क्या है। तीसरा प्रश्न है कि लेखक ने गद्यांश में क्या संदेश देना चाहा है। तो आंसर में आप क्या लिखेंगे, आंसर में आप लिखेंगे कि लेखक का प्रमुख संदेश यह है कि, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का प्रमुख संदेश यह है कि अमरत्व आध्यात्मिक चेतना है, सत्य और अहिंसा में पूर्ण आस्था है, एकत्व की भावना ही है जो हमारे अस्तित्व को कायम रखे हुए, एकत्व मतलब जो हमारी एकता की भावना है, ध्यान रखिएगा। सत्य और अहिंसा प्राणी मात्र के लिए अत्यंत आवश्यक है, अति आवश्यक है, ध्यान रखिएगा, अत्यावश्यक है, यहाँ पे यही लिखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे जो ऊपर बात हो रही थी, यहाँ पे जो प्रवाह की बात हो रही थी, नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत की बात हो रही थी, ये तो मैंने आपको बताया ही। और यहाँ पे देखिए गांधी जी का उदाहरण लिया गया, तो गांधी जी ने सत्य और अहिंसा के बल पे कितने आंदोलन चलाए और भारत की स्वतंत्रता संग्राम में, भारत के स्वतंत्रता संग्राम में उन्होंने हिस्सा लिया, कई आंदोलन चलाए। उनका एक ही हथियार था सत्य और अहिंसा का। तो उसी के बारे में लेखक ने यहाँ पे इस गद्यांश में बताया हुआ था, जो कि मैंने आपको डिटेल में बताया ही। और तीसरे क्वेश्चन का आंसर भी मैंने आपको बता दिया। तो इसी के साथ आपका ये भी गद्यांश कंप्लीट हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में टोटल मैंने आप लोगों को पांच गद्यांश और उनसे संबंधित प्रश्नोत्तर करवा दिए हैं। अभी भी इस चैप्टर में आपके करीब पांच गद्यांश बचे हुए हैं, जो कि मैं आपको कल की वीडियो में करवा दूंगा और कल की वीडियो में ये चैप्टर आप लोगों का कंप्लीटली फिनिश हो जाएगा। तो अगर आज की इस वीडियो में आप लोगों को कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। कल की वीडियो में मैं आपका ये चैप्टर कंप्लीट करवा दूंगा। और जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा है कि सितंबर यानी इसी महीने में मैं आप लोगों का हिंदी का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा दूंगा। तो इसी महीने में ही आप लोगों का ये हिंदी गद्य का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद मैं आप लोगों के लिए हिंदी काव्य का सिलेबस स्टार्ट कर दूंगा, हिंदी काव्य का पहला चैप्टर पढ़ाऊंगा। देखिए इसके बाद अब आपको केवल एक चैप्टर और पढ़ना है जो कि अजंता वाला है, ठीक है, अजंता वाला है, ये आपके सिलेबस में है। और एक चैप्टर आपका है ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, जिसके लेखक है रामधारी सिंह दिनकर जी, वो आपके सिलेबस में है नहीं, उसको हटा दिया गया इस बार क्योंकि सिलेबस में थर्टी परसेंट की कमी की गई है। तो केवल एक ही चैप्टर इस चैप्टर के बाद बचेगा, वो भी मैं कंप्लीट करवा दूंगा। हिंदी गद्य का आपका सिलेबस ही कंप्लीट हो जाएगा, फिर काव्य का सिलेबस मैं आपका स्टार्ट कर दूंगा। तो अगर आज की इस वीडियो में कोई बात आपको नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अभी आपका चैप्टर कंप्लीटली फिनिश नहीं हुआ, कल की वीडियो में चैप्टर मैं आपका कंप्लीट करवा दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.